तो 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 कैसे हैं अपर गुमित का तो हम अच्छा हूं कि आज हम करने वाले बीड प्रोग्राम का HTML खा तीक्स प्रेक्टिकल जो कि हमारे थर्ट सेमस्टर के अंदर है तो तो हमें अब किसी बीडॉक्युमेट के अंदर हमें एक और वाप पेज शो करना है तो इसमें जैसे डिपार्टमेंट वन डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट तो लिखा वाए इस पर क्लिक करके जो हैं साइड में बॉक्स है इस फ्रेम विड शो दा कॉंटेंट अकॉडिंग त है तो इसके लिए में डिपार्टमेंट वन डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट त्री तीन फाइल्स क्रेट करने पड़ेंगी ठीक है तो इन तिनों पर क्लिक करके हम अमलब जब हैमन पर क्लिक करेंगे तो जो साइड में बॉक्स बना हुए दिस फ्रेम वाला जो लि तो देखिए मैंने फॉर्मेट पहले से बिना रखका है तो आई फ्रेम में क्या करते हैं देखिए जो हम अलगे बॉडी के अंदर हम हैं लिख देंगे जो भी हमें लिखना है फिर हम फ्रेम स्टार्ट करेंगे तो हमें सबसे पहले लिखना है इसके अंदर कुछ भी लिख देखते हैं इसे इस प्रेक्टिकल शोज़ दा इलस्ट्रेशन ओफ फ्रेम्स ठीक है यह लाइन बेरेक होगी अब नेक्शन करते हैं फ्रेम स्टार्ट करते चलिए तो इससे पहले हमें थोड़ी डॉक्यमेंट और क्रेट करने पड़ेंगे डिपार्टमेंट वान टू और थ्री ठीक है तो पहले वो क्रेट कर लेता हूं मैं तो मैं शोर नहीं कर रहा है नॉर्मल कोई भी वेब पर शो कर सकते हैं से मैंने इसके इंदर बना रख गया है ज तो दिपार्टमेंट बना लिया ऐसी तो इसी सेट हर्ट बलबाना तैंच हम तो यह करने हैं रिचल करता हूं कि तो इसे मह कपी कर लेता हूं और और यह फॉर बनाता हूं मैं दो नूई फाइल मना के अब इसमें पैस्ट कर देता हूं कि अटे कर करता हूं तो यह इसे कर लेता हूं डिपार्टमेंट 2.html इसे लिखा वाई है तो डिपार्टमेंट 2 हो गए है है सी हम डिपार्टमेंट 3 भी बना लें गए तो देखिए बन गया हमारा डिपार्टमेंट 3 इस इस और मैंनेजमेंट मैंनेजमेंट स्टाफ के डिचल होगी तो ऐसी बनाना है बस डिपार्टमेंट बन गए हमारे कंप्लेट हो गए ऐसे भी सेव कर देते हैं इसका नाम हम देते हैं डिपार्टमेंट तरी ठीक है तो डिपार्टमेंट तरी हो गए है तो देखिए मैंने इस चीक से सेव कर दिया है तो अब हम वापित अपनी सिक्स वाले पर आते हैं न्यू फाइल तो देखिए आप यह प्रेक्टिकल सिक्स में पर इसे बना लेता हूं आप यह प्रेम्स प्रेक्टिकल सिक्स तो इसमें हमें क्या करना थे दिखते हैं इस अपरन चेंख क्रो यह शनले वाल तकिके शेटिक क्रों तो ए हम देखिए कि दिख्रकों मुक्रतीय भी प्रेक्टिकल शेडिए आई फ्रेम के अंदर लिखते हैं जो लिखना होता है स्टाइल वगेरा यह सब ठीक है तो यहां पर इसे पहले नेम कर देता है आई फ्रेम को तो जैसे हमने इसे फ्रेम को नेम कर दिया पी सिक्स ठीक है नेम करने के बाद और क्या कर सकते हैं और भी मतलब देखने चलो नॉर्मल क्या करेंगे आगे पर आगे हम क्या एड कर सकते हैं पर क्या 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 हम हमें लिखना है लिंक्स ठीक है से हम नॉर्मली प्रोवाइड कर आप All के भाद था हमारा डीपार्टमेंट न एक लिए बात था अ ता जरुन लेखिने न वोन शोर्करना था हम है तो डीपार्टमेंट मैं शोर्क आसे करेंगे पहले कता हमें लिखा होब शोर्क रना वो लिन्क एक तो एहर ऐ फुंक्छन लगेगा उसमें कांसा a href is equal to department 1.html ठीक है और असे close भी कर देंगे हुआ कि ऐसी next को से copy कर लेता हूं तो यहां पर change कर देता हूं तो यहां पर एक बात है यह नॉर्मल हमने लिख दिया यह तो लिंक पर क्लिक करेंगे तो next में कुलेगा पर अगर हमें इसके अंदर इस फ्रेम में करने एक्जेक्टली तो यह मने फ्रेम बनाया है एक बन रन करा कि दिखा तो देखिए फ्रेम बने इसमें क्लिक करूंगा तो इस फोटी चटी चटी लाग या देख लिखावा पर यह अलग में खुला है इस ही के अंदर खुलने है उसके लिए हम क्या करेंगे हिससे नेम टार्गेट नेम् पीशिक्स करी दिया चमप यहां पे लॏकि लिखेंगे हम टार्गेट टार्गेट्ओ विंड्व क्या होग decision है तो यह इस तो सफेट में टार्गेट इसक्वीक्स जो पर्दैबर शाव औरा अ है यहां दो जोफ्क thirty ऑ्साम में नाले पीशिक् तो इसमें यह जो है अलग से खुल रहा है तो हम देखने की जो फ्रेम है यह बीच में आ रहा है इसके साइड में कैसे करें देखिए इसको हुआ हमारा एक्रीट होता है स्टाइल इस तैल करें लिखेंगे तैल में लिखेंगे इस इक टो करें फ्लोट इच यह हमारा रेश्या वाला सिंबल राइट ठीक है अला यह राइट में हो जाएक आप रणकर करके दिखाता हूं को देखिए राइट में जैसे बुक में बना तो देख इसके साइज भी बढ़ा कर सकते हैं विट हम कर देते हैं 80% क्यों कमरे साइड में लिखावा भी है और आइट हम कर देते हैं 100% कर देखें अब रण कर देखते हैं तो देखें भी बड़ा होगे न अब डिपार्टेंट वह भी साइड में रिखा रहे हैं आपे में ब्रेक स्टेटमेंट लगाना पड़ेगा अब ब्रेक स्टेटमेंट अब देखिए अब जैसे हुआ कि यहां पर भी लगाना पड़ेगा अब देखिए सार नहीं चाहिए सब्सक्राइब करेंगे नेक्स्ट प्लिक करेंगे तो मैंने चेक कर लिया इसमें इसमें एंड्रोइड में खुलने पा रहे हैं पर आप इसे कोड कंप्यूटर में करेंगी सेम तो आपका जो कोड होग अब विंडो के अंदर ही खुलेगा मतलब जैसे हमने जो कोड बनाया है इसे डिपार्टमेंट वन को पे क्लिक करेंगे अब रन करके तो यहां पर तो अलग में खूल रहा है तो उसके अंदर क्या होगा जोई खुलेगा वह इसके फ्रेम के अंदर देखे गाए तो फ्रेम तो बस यह हो गया हमारा प्रेक्टिकल फ्रेम का सिंपल है बस आई फ्रेम में लगाना है आपके कीवर्ड और हो जाएगा हमारा कंप्लीट तो बस आज की प्रेक्टिकल में इत्ता ही मिलते हैं फिर अगले प्रेक्टिकल में जल्दी आएग अगले प्रेक्टिकल भी तो ज रहे हैं जबने मात्रम